जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हैशटैग bksinghbharat में। दोस्तों आज है इक्कीस अक्टूबर और शुरू करते हैं हम इक्कीस अक्टूबर की Current Affairs के सेशन को। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। हाल ही में भारत ने किस राज्य में पहली बार हींग की खेती शुरू की है? केरल, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, हिमाचल प्रदेश। हाल ही में भारत ने हिमाचल प्रदेश राज्य में हींग की खेती पहली बार शुरू करने की कोशिश की है। हर साल भारत में 6000 करोड़ रुपए की लागत से 1200 टन हींग की आयात की जाती है, लेकिन इस बार से यानी कि 2020 से हिमाचल प्रदेश की सरकार ने पहली बार हींग की खेती करने की शुरुआत की है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान के चीफ मिनिस्टर अभी कौन है? जयराम ठाकुर। और अभी वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय है। हिमाचल प्रदेश में Great Himalayan National Park, Pin Valley National Park, Khiranga National Park स्थित है। हिमाचल प्रदेश ऐसा राज्य है जहां 100% घरों में एलपीजी कनेक्शन सबसे पहले दिया गया है, यानी कि 100% घरों में एलपीजी कनेक्शन वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बन गया है। हिमाचल प्रदेश में ई पंचायत कार्यक्रम की शुरुआत की गई है और 2020 का ई पंचायत का पुरस्कार भी हिमाचल प्रदेश के ही नाम दिया गया है। हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत की गई है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने महिलाओं के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया है? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, केरल। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, उत्तर प्रदेश। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार के राज्यपाल ने महिलाओं के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट शुरू किया है। ये 180 दिनों का प्रोजेक्ट है जो कि राज्यपाल के द्वारा शुरू किया गया है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। हम आपको रोज़ बताते हैं, जहाँ भी लखनऊ आता है तो हम उसके बारे में बताते हैं कि लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। तो आपको याद रखना है, हर हमेशा लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं और अगर हम गवर्नर की बात करें तो गवर्नर आनंदीबेन पटेल है। उत्तर प्रदेश के गवर्नर और मध्य प्रदेश के गवर्नर सेम है, आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश की राजकीय पशु बारहसिंघा है और राजकीय पक्षी सारस या क्रौंच है। उत्तर प्रदेश की पुष्प क्या है? राजकीय पुष्प पलाश। उत्तर प्रदेश की राजकीय वृक्ष क्या है? अशोक। उत्तर प्रदेश में बाल श्रमिक विद्या योजना की शुरुआत की गई है। उत्तर प्रदेश में नवीन रोजगार छतरी योजना की शुरुआत की गई है। उत्तर प्रदेश में प्रवासी राहत मित्र ऐप लॉन्च किया गया है। उत्तर प्रदेश में आयुष कवच ऐप लॉन्च किया गया है। उत्तर प्रदेश के वाराणसी के निकट स्थित मंडुवाडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बनारस रेलवे स्टेशन किया गया है। उत्तर प्रदेश में महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है Dudhwa national park, Chandraprabha national park. Uttar Pradesh में कतरनिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और उत्तर प्रदेश में पीलीभीत टाइगर रिजर्व भी है। तो ये थे उत्तर प्रदेश से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सबके सामने है, हाल ही में वेगा मेंस के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना गया है? हाल ही में वेगा के ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो ये शिखर धवन, विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी, रोहित शर्मा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन चार, रोहित शर्मा। हाल ही में रोहित शर्मा को वेगा के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। Vega men's grooming electronic company है जो कि मेंस ट्रिमर जैसी कुछ प्रोडक्ट को बनाती है। तो हाल ही में रोहित शर्मा को वेगा ब्रांड एम्बेसडर के, वेगा के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुना गया है। हाल ही में बजाज आलियंस के ब्रांड एम्बेसडर आयुष्मान खुराना को बनाया गया है। सीएट टायर्स के ब्रांड एम्बेसडर आमिर खान को बनाए गए हैं। साथ ही वेदांतु एजुकेशन प्लेटफॉर्म ऐप का ब्रांड एम्बेसडर भी आमिर खान को ही बनाया गया है। मिंत्रा ऐप, मिंत्रा का ब्रांड एम्बेसडर कियारा आडवाणी को बनाया गया है और पेटीएम फर्स्ट गेम के ब्रांड एम्बेसडर सचिन तेंदुलकर को बनाए गए हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे रोहित शर्मा को कि ये वेगा का प्रोडक्ट के बारे में प्रचार प्रसार कर रहे हैं। तो ये है वेगा के ब्रांड एम्बेसडर रोहित शर्मा। अगला क्वेश्चन, हाल ही में काती बिहू त्यौहार किस राज्य में मनाया गया है? हाल ही में काती बिहू त्यौहार किस राज्य में मनाया गया है? उड़ीसा, असम, उत्तराखंड, मिजोरम। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, असम। हाल ही में काती बिहू त्यौहार असम में मनाया गया है।
काती बिहू में काती का अर्थ होता है गरीब, यानी कि गरीबों का त्यौहार। जब किसानों का अनाज खत्म हो जाता है और नया अनाज पकने वाला होता है, यानी कि अक्टूबर के बीचों बीच, अक्टूबर माह के बीचों बीच काती बिहू त्यौहार मनाया जाता है। असम की राजधानी दिसपुर में है और वर्तमान में असम के चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल है। वर्तमान में असम के गवर्नर जगदीश मुखी है। असम में हाल ही में रेडियो प्रोग्राम लॉन्च किया गया है जिसका नाम है प्रज्ञा। ढिंग एक्सप्रेस के नाम से हिमा दास को जाना जाता है, जो कि असम से संबंधित है। असम में हाल ही में धन्वंतरी योजना की शुरुआत की गई है। साथ ही भारत का पहला एकमात्र गोल्डन बाघ असम राज्य में देखा गया है। असम में महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस नेशनल पार्क। अगला क्वेश्चन आप सबके सामने देखते हैं अगले क्वेश्चन को। हाल ही में किसान सहकार योजना की शुरुआत किसने की? नरेंद्र मोदी, पीयूष गोयल, नरेंद्र सिंह तोमर, राजनाथ सिंह। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, नरेंद्र सिंह तोमर। हाल ही में नरेंद्र सिंह तोमर को हाल ही में नरेंद्र सिंह तोमर ने किसान सहकार योजना की शुरुआत की है। नरेंद्र सिंह तोमर हमारे वर्तमान के कृषि मंत्री है, जिन्होंने किसान सहकार योजना की शुरुआत की है। इसका मुख्य लक्ष्य है ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाओं में परिवर्तन। ग्रामीण क्षेत्रों के स्वास्थ्य सेवाओं में परिवर्तन के लिए किसान सहकार योजना की शुरुआत की गई है। अगला क्वेश्चन ये है कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने रेलवे परिसर में थूकने पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया है? गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य ने हाल ही में रेलवे परिसर में थूकने पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया है। रेलवे परिसर में थूकने से एक तो रेलवे परिसर गंदा होता है और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण कारण है थूकने से कोविड नाइन्टीन फैलता है। इसीलिए मध्य प्रदेश की सरकार ने रेलवे परिसर में थूकने पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है और वर्तमान में मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह है। फिर शिवराज सिंह ने मंत्री की शपथ पत्र लेने के साथ मुख्यमंत्री जन कल्याण योजना की शुरुआत की है। वर्तमान में मध्य प्रदेश के गवर्नर आनंदीबेन पटेल है और मैंने आपको अभी बताया कि आनंदीबेन पटेल मध्य प्रदेश के साथ साथ उत्तर प्रदेश के भी गवर्नर है।
मध्य प्रदेश सरकार ने कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार योजना शुरू की है। उत्तर मध्य प्रदेश राज्य में जीवन शक्ति योजना की शुरुआत की गई है, जिसके तहत महिलाओं को मास्क बनाने के लिए प्रेरित किया जाता है। इसमें महिलाएँ मास्क बनाकर सरकार को ग्यारह रुपये प्रति मास्क की दर से बेचते हैं। उत्तर माफ़ कीजिएगा, मध्य प्रदेश में टॉप पेरेंट ऐप लॉन्च किया गया है, जो कि स्टूडेंट के लिए है। मध्य प्रदेश में संकल्प योजना मध्य प्रदेश में संकल्प योजना की शुरुआत की गई है, जो कि बुजुर्गों को सहायता प्रदान करने के लिए है। मध्य प्रदेश के उमरिया जिला में इसकी शुरुआत की गई है संकल्प योजना की। निष्ठा विद्युत मित्र योजना, इसकी शुरुआत भी मध्य प्रदेश से हुई है। प्रवासी श्रम आयोग का गठन मध्य प्रदेश राज्य में हुआ है। किल कोरोना किल कोरोना भी मध्य प्रदेश में शुरू शुरू की गई है। रोको टोको अभियान भी मध्य प्रदेश राज्य में शुरू की गई है। मध्य प्रदेश में कुछ महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है, जैसे Kanha national park, Bandhavgarh national park, Panna national park, Madhav national park और संजय नेशनल पार्क। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोरोना वायरस से निपटने के लिए सबसे गरीब देशों को 25 बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है? WHO, UNESCO, World Bank, UNO. इसका सही उत्तर हो जाएगा वर्ल्ड बैंक, ऑप्शन थ्री। हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए सबसे गरीब देशों को 25 बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है। वर्ल्ड बैंक की स्थापना जुलाई 1944 ईस्वी में हुई है। वर्ल्ड बैंक के हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में स्थित है। वर्ल्ड बैंक के वर्तमान प्रेसिडेंट डेविड मालपास है और वर्तमान में एमडी और सीएफओ अंशुला कांत है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है, हाल ही में निःशुल्क डिजिटल ऑनलाइन मोबाइल शिक्षा पुस्तकालय का शुभारंभ किसने किया? जयपुर, नई दिल्ली, मुंबई, इंदौर। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन थ्री मुंबई। हाल ही में मुंबई ने मुंबई में निःशुल्क डिजिटल ऑनलाइन मोबाइल शिक्षा पुस्तकालय का शुभारंभ किया गया है। जिन गरीब बच्चों के पास मोबाइल नहीं है, इसके लिए इस योजना का शुभारंभ किया गया है, इस पुस्तकालय का शुभारंभ किया गया है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने छः साल बाद दक्षिणी चीन सागर में तेल और गैस की खोज के फिर से शुरू करने की घोषणा की है? चीन, रूस, फिलीपींस, सऊदी अरब। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन थ्री फिलीपींस। हाल ही में फिलीपींस ने छः साल बाद दक्षिणी चीन सागर में तेल और गैस की खोज फिर से शुरू करने की घोषणा की है। फिलीपींस की राजधानी मनीला है और वर्तमान में फिलीपींस के प्रेसिडेंट रोड्रिगो डुटर्टे है। रोड्रिगो डुटर्टे वर्तमान के फिलीपींस के प्रेसिडेंट है और फिलीपींस की करेंसी फिलीपींसी पेसो है। फिलीपींसी पेसो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य ने 22 पर्यटन परियोजनाओं को शुरू करने की घोषणा की है? उड़ीसा, केरल, हरियाणा, जम्मू कश्मीर। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन दो, केरल। हाल ही में केरल सरकार ने 22 पर्यटन परियोजनाओं को शुरू करने की घोषणा की है। अब यहाँ पे है केरल, तो केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल के वर्तमान के मुख्यमंत्री है पिनराई विजयन और केरल के वर्तमान के गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। आरिफ मोहम्मद खान। केरल में सात घाटी स्थित है। केरल में वन पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। केरल में हाल ही में प्रोजेक्ट के फोन प्रोजेक्ट के फोन की शुरुआत की गई है। प्रोजेक्ट के फोन प्रोजेक्ट के फोन गरीबी रेखा से नीचे के लोगों के लिए निःशुल्क इंटरनेट सुविधा प्रदान करने की एक योजना है, जो कि केरल सरकार के द्वारा लाई गई है। केरल में तिरंगा पहल की शुरुआत हुई है। केरल में कोविड 19 के रोगियों की सेवा के लिए कर्मी बोट नामक रोबोट बनाया गया है। ब्रेक द चैन कार्टून अभियान की शुरुआत केरल में हुई है। केरल की महत्वपूर्ण नेशनल पार्क है Anamudi national park, Pampadam national park, Mathikettan national park. Kerala की राष्ट्रीय पशु है हाथी। केरल की राष्ट्रीय पशु हाथी है। इसी के साथ कर्नाटक और झारखंड की भी राष्ट्रीय पशु हाथी है, यानी कि के के जे, कर्नाटक, केरल, झारखंड तीनों की राष्ट्रीय पशु हाथी है।
देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्री ने किस देश को मालाबार नौसैनिक अभ्यास में शामिल करने की घोषणा की है? बांग्लादेश, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन थ्री ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने मालाबार सैनिक अभ्यास में ऑस्ट्रेलिया को शामिल करने की घोषणा की है। 2020 के नवंबर में ऑस्ट्रेलिया को भी शामिल कर लिया जाएगा। 2020 के नवंबर में मालाबार नौसैनिक अभ्यास होने वाली है। इसमें पहले इंडिया, यूएसए और जापान युद्धाभ्यास करती थी, लेकिन अब से नवंबर से ऑस्ट्रेलिया को भी शामिल कर लिया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ऑस्ट्रेलिया के वर्तमान में प्रधानमंत्री है स्कॉट मॉरिसन। आप ये देख सकते हैं, ये यूएसए की फ्लैग है, ये इंडिया की फ्लैग है, ये जापान की फ्लैग है, लेकिन अब एक और देश जुड़ने वाली है, वो है ऑस्ट्रेलिया। तो दोस्तों ये थी इक्कीस अक्टूबर के Current Affairs. मैं आपको बता दूं, मैं Daily Current Affairs को लेकर आता हूं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। बेल आइकन को दबाने के बाद आप ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, आपको Daily Current Affairs सबसे पहले मिल जाएंगे।